साथियों तो आइए हम लोग नया वीडियो शुरू करते हैं battle_of_khajwa। ये आज ही के दिन पाँच जनवरी के दिन लड़ा गया था। तो आइए इसके बारे में पूरी डिटेल देखते हैं। ये एक इसकी इमेज है, इसमें हाथी और घोड़ों का ज़्यादा प्रयोग किया गया था। battle_of_khajwa या Khajwa was a battle fought on January 5, 1659 between the newly crowned Mughal Emperor Aurangzeb and Shah Shuja, who also declared himself Mughal Emperor in Bengal. यहाँ पर जो लड़ाई है वो है Aurangzeb के बीच में और Shah shuja के बीच में, क्योंकि दोनों लोगों ने मुग़ल का अपने आप को शासक नया उत्तराधिकारी घोषित कर दिया था, तो इसी की वजह से ये युद्ध हुआ। Battle was fought at Khajura, now a small town in district Fatehpur of Uttar Pradesh. जो खजुहा है यहाँ पे लड़ाई हुई और ये एक आज के समय में प्रेजेंट टाइम में फतेहपुर उत्तर प्रदेश में एक छोटी सी जगह है। It falls in middle of Ganga और ये गंगा के Ganga Yamuna plain and would have been ideal spot for Shah Shuja's elephants with its large open field. अब जो गंगा और जमुना का दोआब है या जो बीच का क्षेत्र है, ये फतेहपुर का जो खाजुहा वाला पार्ट है, यहाँ पर Shah shuja का जो एलिफेंट है उनके लिए अच्छा मैदान था, तो ओपन फील्ड था, तो इसीलिए ये लड़ाई यहाँ पे लड़ी गई। तो आइए देखते हैं तब बैट, बैटल के बारे में। In the starting of the war both the armies of Aurangzeb and Shah Shuja fired their cannon at each other until Shah Shuja released his bulky war elephants and believed that his well-trained cannon gunners would reinf-, uh, reinforce the charge of his war elephants and eliminate any counter-attack by Aurangzeb. जो कैनन थी, कैनन मीन्स होती हैं तोपें, जो तोपें थी और जो, जो कैनन गनर थे, जो तोप चलाने वाले थे, वो वेल ट्रेंड, वो Shah shuja की आर्मी में जो बल्कि मतलब बल्क में बहुत सारी बंच ऑफ कैनन थी, एक दो नहीं थी, और उनके साथ में बहुत सारी बहुत ज़्यादा हाथियाँ थी, तो वो उधर से Shah shuja के ऑर्डर पर फायर करती थी और इधर से Aurangzeb पर। Bamboo rockets were fired from Offer when a war elephant was released and this allowed the coordination and release of other war elephants. This tactic allowed Shah Shuja to gain much control of the battlefield. जो हाथी थी, हाथियों के, हाथियों का यूज़ किया जा रहा था कैनन को चलाने में, मतलब उनके ऊपर रख के, और इसकी वजह से जो Shah shuja ने इसमें बैटल में अपना मतलब गेन किया as a as a Aurangzeb को डिफीट करने में। But Aurangzeb ordered his front to slightly move behind. He ordered his cannon to fire long range shot and his matchlock sepoy to take control of the front and halt the arrival of the incoming war elephants. जो युद्ध की हाथियाँ थीं इसको Shah shuja ने पहले से ही तैयार कर रखा था। तो Aurangzeb ऑर्डर देता है कि जितने भी जो तोपें हैं इनको शॉर्ट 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 डिस्टेंस से ना फायर किया जाए, इनको लॉन्ग डिस्टेंस से फायर किया जाए। और जो पीछे से बैक साइड से जहाँ से वॉर एलिफेंट्स आ रही हैं उनको टैकल करने के लिए जो उनके सिप, सिपाही थे सिपाही थे उनको पीछे से भेजा कि वहीं पर आने ही ना दिया जाए। तो ये देख सकते हैं, ये एक उसी इमेज है, घोड़े हाथी वॉर एलिफेंट्स इसमें हैं ज़्यादातर। और, और देखें, और देखते हैं आइए। And just when the war elephants collide with Aurangzeb's sepoy, Shah Shuja ordered his son Buland Akhtar to lead the elite Sawars against the sepoy of Aurangzeb. और क्या होता है कि जैसे Aurangzeb कहता है कि पीछे से आप लोग और लॉन्ग डिस्टेंस में वो जो वॉर एलिफेंट है इनको तबाह कीजिए, तो जैसे ही वो वॉर एलिफेंट्स मतलब मारी जाती हैं एक तरह से या डिफीट होती हैं, तो Shah shuja है ये, ये अपने जो इनके इलीट सवार थे, जो जात और सवार होते थे उस समय के, तो जो सवार होते थे जिन जो बेसिकली घोड़ों का एक बंच होता था, एक ग्रुप ऑफ हॉर्सेस होता था, उसमें जो सवार होते थे उनके पास में किसी के पास में पाँच हज़ार सवार हैं तो मतलब पाँच हज़ार घुड़सवार हैं, तो इस तरह से चलता था। ये आप हिस्ट्री में आगे पढ़ेंगे। तो, तो जो उनका Shah shuja का लड़का है, बेटा है बुलंद अख्तर, वो इलीट सवार मतलब जो अच्छे सवार हैं, मतलब सवारों में भी जो अच्छे सवार हैं उनको Aurangzeb के सिपाही मतलब Aurangzeb के जो वहाँ पे घुड़सवार हैं उनके खिलाफ लड़ाई लड़ते हैं। Buland Akhtar's attack was aided by the three और इस तरह से वॉर आगे देखते हैं क्या होता है। Buland Akhtar attack was aided by the three armed war elephant and their outcome was highly successful. जो बुलंद अख्तर होता है इसने एड किया तीन वॉर एलिफेंट को और इसका आउटकम क्या हुआ, बहुत ही अच्छा रहा। Aurangzeb cavalry commander Islam Khan himself was nearly killed by a cannon ball while his cavalry was absolutely confused against the war elephant and the assault of the rival cavalry led by Buland Akhtar. जो वॉर एलिफेंट थे वो उनकी वजह से जो Aurangzeb का कैवलरी कमांडर था इस्लाम खान, वो मतलब आ, मरते मरते बचा, क्योंकि जो कैनन बॉल था, कैनन जो तोप का गोला था, वो उसके थोड़ी ही छू के निकल गया इस तरह का। और इन्होंने काफ़ी इस वॉरहेड में काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया, ये बता रहे हैं आप। ये एक इमेज है सिक्सटीन एट ज़ीरो की, 1680 की, जब मुग़ल एम्पायर एक्सपेंड कर रहा है और या दिखा रहे हैं जो ये तब की इमेज है। आइए आगे देखते हैं। Aurangzeb realise the battle was nearly lost and order a full scale attack by his reserve lead by Kilich Khan Bahadur and Shaista Khan. The reserve infantry and its matchlocks then killed many of Shah Shuja's ramping war elephant and Mir Jumla second then led an advancing Mughal army to the center of battlefield, bravery, braving the artillery of Shah Shuja. इसमें क्या बता रहे हैं कि जो Aurangzeb होता है उसने कुछ रिज़र्व अपनी फोर्स रखी होती है, रिज़र्व एक तरह से जो उसकी इन्फेंट्री है वो रखी रहती है, तो रखी होती है। तो फिर बाद में जब देखता है कि हमारी हार हो रही है तो उनको उनको आगे आने के लिए कहता है, जो किलिच खान बहादुर और शाइस्ता खान लेड कर रहे होते हैं। और ये आ, ये matchless then kill many of, और ये ये मैचलेस होते हैं, इनका कोई तोड़ नहीं होता। ये Shah shuja के बहुत वार एलिफेंट को और मीर जुम्बा जो लेड कर रहे होते हैं उनको Shah shuja की आ, मतलब इन इन्हों ये लोग Shah shuja की आर्मी को ज़्यादा नुकसान पहुंचाते हैं। Aurangzeb himself led his cannon forward and then concentrated their fire powder fire power at Shah Shuja's centre, inflicting much disarray against his rivals. जो Aurangzeb है वो खुद अपने आप को अपने साथ में कैनन्स तोपे लेकर Shah shuja की तरफ चल मतलब एक तरह से अटैक करता है उसके अगेंस्ट में। As Aurangzeb reserve sepoy Sawar and war elephant came very near and began to overrun Shah Shuja's encampment. क्या होता है कि Aurangzeb रिजर्व सिपाही लेके चलता है तो जो वॉर एलिफेंट थी Shah shuja की, उसके नियर में जब इसके रिजर्व सिपाही Aurangzeb के पहुंचते हैं तो Shah shuja इन मतलब कुछ ज़्यादा नहीं कर पाता है और भागने लगता है। Shah Shuja first order his European gunner to retreat and later ordered his mainly Mughal forces to withdraw, but it was for too late when Aurangzeb's Jamburk and sepoy led by Kilich Khan Bahadur had them surrounded, causing most his force eventually organize a mass surrender. Shah Shuja himself chose to flee from his howdah and then rode away, conceding the battlefield to his younger brother, the new Mughal Emperor Aurangzeb. क्या होता है जो Shah shuja है, इसका जो छोटा भाई है, his younger brother new Mughal Aurangzeb ही होता है, दोनों भाई ही रहते हैं Shah shuja और Aurangzeb. तो इसमें बैटल फील्ड में ही जो जब देखता है Shah shuja की मेरी हार हो रही है तो वहाँ से ये अपने आप को कंसीड मतलब छिपते हुए या छिपाते हुए और वहाँ से निकल भाग भाग निकलते हैं। The moral of Shah Shuja. As the two armies of Aurangzeb and Shah Shuja gathered in front of each other at Khajwa, a skirmish led by Jaswant Singh broke out within Aurangzeb's encampment. जो दोनों भाइयों की Aurangzeb और Shah shuja की आर्मी है वो खाजवा में इकट्ठी होती है और जो Shah shuja को लीड कर रहे होते हैं वो जसवंत सिंह लीड कर रहे होते हैं। In the skirmish Hindu Rajput led by Jaswant Singh who then made their way into some of the most important weapon camp and made their escape. The Hindu Rajputs had now killed Aurangzeb's troops and set Mughal camps ablaze and looted the Mughal of their valuable matchlocks. और इसके बाद में ये इनकी जो राजपूत हिंदू राजपूत जसवंत सिंह लेड जो इन्फेंट्री होती है वो मुग़लों को काफ़ी नुकसान पहुंचाती है और prompting Aurangzeb to dispatch his elite Jamburk and light cavalry to choose to chase the flee, uh, fleeing force of Jaswant Singh. Shah Shuja witnessed the chaos caused by the Hindu Rajput from afar but did not lead any surprise attack against his younger brother Aurangzeb because he adhered to the principle of a just and honorable victory.
जो Shah shuja है उसने ये लड़ाई इसीलिए लड़ी थी क्योंकि उसको भी राजा बनना था, उसको भी गद्दी चाहिए थी। तो इसमें जो जसवंत सिंह है ये, ये भी बाद में मतलब एक तरह से Aurangzeb को नुकसान तो पहुंचाते हैं लेकिन उतना बाद में सफल नहीं होते हैं। तो इस तरह से ये लड़ाई का ये थोड़ा सा अंश था। आशा करता हूँ अच्छा लगा होगा। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।